नमस्कार दोस्तों तो चलिए इस लेक्चर में हम लोग देख लेते हैं एक मात्पूर एडिटोरियल के बारे में क्यों क्रांतिकारी कदम है फास्टेग इसके संपादक में सुभ माई वट्टाचार्ग सडक चित में भारत का 30 राज वड़ा पेवक 3 साल से भी कम समय में दिसंबर में सुभ हो गया हलाकि राष्टिय राजमारगों के टोल फिलाजा पर फास्टेग को अनिवार रूप से लागू करने की अंतिमति थी 15 दिसंबर थी लेकिन सरकार ने लोगों को थोड़ी रियायत दी सरकार ने कहा है कि टोल फिलाजा पर कम से कम 75 फिस्टी लेंड को एलेक्टोनिक टोल संग्राइब फास्टेग का इस्तिमाल करना होगा सडक एवं परिवाहन मंत्राले ने कहा है कि राश्टी राजमार तोल फिलाजा पर 25 फिस्टी तक फास्टेग लेंड को एक महिने के लिए हाईवरिड लेंड बनाया जा सकता है इसका मतलब है कि 15 जनवरी तक नगदी सुईकार करेंगे लेकिन बाहनों से जुरुमाने के तौर पर दुगना टोल वसूला जाएगा हलाकि लोग अब भी फास्टेग खरीद सकते हैं एक साल पहले देश में वाहनों के लिए एक बर्स की बीमा नीती से बहु वार्षिक नीती की योजना लागू की गई थी अंगले साल अपरेल से देश में वीकने वाले हर नए वाहन को कड़े भी अच्छे उत्रजन मानकों का पालन करना होगा इस दोरा नीमों में कई और बदलाव किये गए जैसे ड्राइविंग लेसंस के नीमों को सकत बनाये गए और याता यात नीमों का उलगन करने पर जुर्माने में भारी वड़ोत्री की गई कुल मिला कर देश में राजमार्गों पर वाहन चलाने की नीमों में पहले कभी भी इतने कम समय में इतने अधिक बदलाव नहीं हुए थे इन में से सभी वाहनों पर फास्टेक लगाने की योजना किरांती कारी सावित हो सकती है इसके तैस सभी वाहनों पर रेडियो फेक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन चिप लगाये जाएंगे हाला कि दिसंबर 2017 के वास से सोरूम से बाहर आने वाले हर बाहन पर यह उपकरण लगाये जा रहे हैं लेकिन एक केवल सजावटी बनकर रह गए थे पुराने वाहनों को विंड इसकीन पर यह चिप लगानी होगी लेकिन दिसंबर एक दिसंबर से यह चिप सक्रिय हो गई अब केवल इसी चिप में टोल का भुक्तान किया जा सकता है 15 दिसंबर से जिन वाहनों पर इस चिप नहीं होगी उन्हें टोल की रासी से दोगुना जुर्माना देना होगा सड़क परीवान एवं राज मार्ग मंत्राले के एक सूत ने कहा है पिस सरकार जुर्माने से पैसा नहीं बनाना चाहेती इसका मकसद लोगों में इलेक्टोनिक तरीके से टोल के भुकतान की आदत डाला है हर जगए फास्टेक के इस्तिमाल को सुनिश्चित करने के लिए मंत्राले 2012 से फिर्यास कर रहा है तब उसने इसके लिए एक सयुक्त उफकरम इंडियन हाइवेज मैनेजिमेंट कंपनी लिमिटेड बनाई थी यह एन एच एई वैंक और प्रमुक सड़क निर्माड कंपनियों का सयुक्त उफकरम है आई एच एम सी एल में एन एच ए आई की एक ताली दसमलो 38 फिश्दी निर्माड कंपनियों की तैंती दसमलो 81 फिश्दी विद्धिय संस्थानों की 24 दसमलो 81 फिश्दी विश्यदारी है देश के डिजीटल अर्थवस्था पर अन्न कई चीजों की तरह यह भी नंदन नीले कड़ी द्वारा लिखी गई रिपोर्ट पर आधारित है कई फिर्यासों के बाद मंत्राले को उम्मीद है कि इस महिने से देश के राष्टिय राजमार्गों पर तोल संग्रे की विवस्था में अमूल चूल वदलाओ आएगा और यह पूरी तरह इलक्टोनिक तरीके से वसूला जाएगा IHMCL की अध्यक्च और प्यबंद निर्देशक आसी सरमा कहते हैं कि फाष्टेक से किसी सड़क पर चलने वाले बाहनों की सटीक संख्या का पत्ताच चल सकेगा उन्होंने काया कि इससे टॉल्ट ऑपरेट ट्रांसफर सड़क फरी ओजनाओं के लिए बोली लगाने वाली कंपनियों को सटीक आकड़े मिलेंगे तो उन्हें भी अभी नहीं मिल रहे हैं जो अभी नहीं मिल रहे थे उन्हीं के बारे में बाद साथी इन आकड़ों से सरकार को भी इन परी संपत्तियों की बिक्री में वेहतर कीमत मिल लगेगी आई एच एम सी एल की आकड़ों के मताविक नमबर के नवंबर के पहले सप्ताव में फास्टेक के जरिये 22.5 लाग टोल का भुक्तान किया गया था राजस्व के संदर मेया संग्राए 173 करोड रुपे से थोड़ा अधिक था अंगले पूरे महिने के लिए रोजान देखा जाए तो फास्टेक के जरिये टोल भुक्तान की संख्या करीब 3 करोड होगी इससे करीब 700 करोड रुपे का राजस्व आएगा देश में कुल टोल संग्राए में फास्टेक की हिस्सेदारी 30 फीसदी से कम है लेकिन सरकारी सुतनों के मताबिक फिछले कुप सब्ताय में यह संख्या 50 फीसदी पहुंच चुकी है प्राई सावाटर कूपर्स की एक अध्यन के मताबिक अप्रेल 2017 में सभी टोल पिलाजा पर इटोल लेंदिन की आउस्ट संख्या करीब 75 लाग थी याद रखिए प्राई सावाटर कूपर्स की अध्यन के अनुसार है अंगलाई दुनिया में बहुत पहले से ही राजमार्गों पर टोल के भुक्तान के लिए तुरित सुगम और नगदी रहत विवस्था के रूप में इलेक्टोनिक टोल का इस्तिमाल किया जा रहा है दुनिया का पहला इलेक्टोनिक टोल प्लाजा नौर्वी में 1986 में शुरूँगा था याद रखिए नौर्वी में 1986 में इस सताब्धी के शुरूँग होने पर कई देसों ने इस विवस्था को अपना लिया था येसिया में जापान 2001 में चेन 2014 में इसे अपनाया था जाहर है कि इसमें भी भारत पिछड़ गया था इसके लिए एक जरूरी सहत देश में सभी राष्टी राजमार्गों पर इस ते टोल प्लाजा को जोडने के लिए एकिकरित केंदिये विवस्था मुरेहा कराना है भारतिय राष्टिय वुक्तान निगम के गठन से अब यह संभा हो गया है अब देख लेते हैं कैसे काम करता है फास्टेग यह एक सामान प्रुद्धोग की है यो कुछी सेकेंड में सिगनल साजा करने के आठ चरणों से गुजरती है इसमें फास्टेग चारी करने वाले बैंक एनपी सी आई द्वारा संचालित नैशनल एलेक्टोनिक टोल कलेक्शन और टोल गेट सामिल होता है जब फास्टेग लगी कोई कार टोल पिला जागी तरफ बढ़ती है तो गेट फो लगाग एंटीना टेग की रेडियो फ्रिक्वेंसी को लॉग कर लेता है और सम्बनित बैंक को उसकी जानकारी सत्यापित करने के लिए मैसेज बेजता है बैंक एनपी सी आई स्वीफ को बाहन की जानकारी को सत्यापित करने को कहता है अगर दोनों का वेवरा मेल खाता है तो स्वीच बैंक को इस पात की पुष्टी करता है कि टेक्स सही है बैंक फिर टोल की रासी की गड़ना करता है बैंक फिर एनपी सी आई स्वीच को गरहक के फास्टेक से टोल की रासी काटने को कहेगा रासी कटने पर बैंक गिराहक को SMS अलर्ट वेजेगा अगर निर्धारे समर्ड के भीतर बैंक से जवाब नहीं मिला तो इस लेंदेन को सुईकार माना जाएगा लेकिन सिंग्लल की विवस्था अभी पूरी नहीं हुई NPCI स्वीच बैंक को सूचित करेगा कि लेंदेन हो चुका है और बैंक इसकी सूचना टॉल ओपरेटर को देगा NPCI की मौजूदगी से निश्चत है कि कोई भी बैंक फार्टेक जारी कर सकता है हलाकि अभी केबद 24 बैंकों को ही इसके लिए अधी सूचित किया गया लेकिन दस बैंकों नहीं इसके लिए फ्रोदोग की प्लेटफॉर्म की विवस्ता की इनमें एक्सिस बैंक SBI, HDFC बैंक, IC ICI बैंक PNV बैंक सामिल है साब है कि फार्टेक में बाहन की जानकारी रहती है इसे एक बाहन से दूसरे बाहन पर नहीं लगाया जा सकता ग्राहक इसे अपने बैंक खाते से जोड़कर इसमें पैसा हस्तांत्रिक कर सकता है या प्रीपेड विवस्ता अपना सकता है दोनों मामलों में दो दिसमलों पांच फीशदी छूट के हगदार है लेकिन फीपेड अकाउंट के साथ यह समस्या है कि ग्राहक को इसे रीचार्ज करना होगा अगर टैग में पैसा नहीं होगा तो यह टॉल पिलाजा पर बिलेक लिस्ट हो जाएगा और इसे दुबारा सुरू करने के लिए बहुत जंजट है तो याद रखिए अब जो फास्टेक है इससे अब भी कहीं रुखना नहीं पड़ेगा पड़ेगा आप लोगों को टॉल पिलाजा पर चलिए तो यह था फास्टेक से संबन दे